baigan एक ऐसी सब्ज़ी है दोस्तों जो पूरे साल मार्केट में अवेलेबल रहती है और हम ख़रीद कर भी लाते हैं, लेकिन साथ में कहीं ना कहीं मन में ये भी शंका रहती है कि इनको ग्रो करते हुए कहीं केमिकल पेस्टिसाइड्स या फिर केमिकल fertilizer तो यूज़ नहीं किया गया होगा। तो क्यों ना आज हम इन शंकाओं को दूर करें। आज हम सीखते हैं कि किस तरह से जो है हम लोग अपने ही घर में कंटेनर में ऑर्गेनिकली baigan ग्रो कर सकते हैं। तो आज मैं आपके साथ baigan को ग्रो करने के लिए बहुत ही सिंपल tips आपसे शेयर करूंगी और इनको ग्रो करना बहुत ही आसान है। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। मैं हूं अनीता विमल और मेरी बगिया में आप सबका स्वागत है। baigan एक ऐसा पौधा है जो कि गर्म क्लाइमेट में बहुत अच्छे से ग्रो करता है, यानी कि जहाँ पर 20 से 30 डिग्री तक सेल्सियस तक जो है अगर टेम्परेचर होता है तो फिर वहाँ पर baigan पूरे साल उगाया जा सकता है। लेकिन जहाँ पे सर्दी का मौसम काफ़ी रहता है तो वहाँ पे जो है इसको एक एनुअल प्लांट की तरह साल में एक बार उगाया जाता है। लेकिन इसको अमूमन 6 से 7 घंटे की धूप ज़रूर चाहिए होती है अच्छी ग्रोथ के लिए और अच्छे फ्रूटिंग और फ्लावरिंग के लिए। baigan सीड से इजीली ग्रो किए जा सकते हैं। कोशिश कीजिए कि हाइब्रिड सीड ही लें। आप फरवरी के लास्ट वीक तक बीज बो सकते हैं सिंपल सैंड और गार्डन सॉइल के मिक्सचर बनाकर। इसको आप 1 से 1.5 सेंटीमीटर की गहराई पर बो दीजिए और पानी डाल दीजिए, हल्का सा पानी डाल दीजिए। 8 से 10 दिन में बीजों में जर्मिनेशन स्टार्ट हो जाता है। और बस आप इतना ध्यान रखिए कि जो ये कंटेनर है इसको आप डायरेक्ट सनलाइट में ना रखें, लेकिन ऐसी जगह रखें जहाँ पर सन की गर्मी गर्माहट आती हो। बस कुछ ही दिनों में जो है आपके प्लांट्स तैयार हो जाएंगे। 15 से 20 दिन में आपके पौधे तैयार हो जाएंगे, यानी कि आपके पौधे जब 4 से 5 इंच लंबे हो जाएं तब आप इनको रिपॉटिंग कर सकते हैं। लेकिन याद रखें कि पॉटिंग के लिए भी जो है आप गमला कम से कम 12 इंच का तो ज़रूर लें और एक गमले में एक ही पौधा लगाएं। पॉट में लगाने के लिए इस बात का ध्यान रखें कि आपका जो सॉइल मिक्सचर है वो परफेक्ट होना चाहिए, क्योंकि baigan को जो है वो कंपोस्ट रिच मिट्टी चाहिए होती है। तो ऐसे में जो है सॉइल का कंपोजिशन कैसे बनाना है उसका रेशियो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। ध्यान रहे कि गमले में बॉटम में जो है ड्रेनेज होल ज़रूर होना चाहिए, जिससे एक्स्ट्रा पानी निकल जाए, ताकि जड़ों को हवा भी मिलती रहे, जिससे रूट सिस्टम जो है वो बहुत अच्छा डेवलप होता है। और अच्छा रूट सिस्टम मीन्स बहुत ही हेल्दी पौधा, और हेल्दी पौधा मीन्स अच्छे और हेल्दी फ्रूट्स। रीपॉटिंग के बाद आप इनको कम से कम 4 से 5 दिन तक सेमी शेड जगह पे रखें जहाँ पे डायरेक्ट सनलाइट ना पड़ती हो, और उसके बाद जो है धीरे धीरे जो है सनलाइट की तरफ ले जाएं और फिर कुछ दिनों के बाद 10 से 15 दिन के बाद जो है आप इनको डायरेक्ट सनलाइट में रख सकते हैं। तब फिर आप इनमें हल्की सी गुड़ाई करें और फिर उनमें जो है हल्का सा खाद डाल दें, जैसे वर्मी कंपोस्ट डाल सकते हैं या फिर गोबर की खाद भी डाल सकते हैं, लेकिन गोबर की खाद आप ध्यान रखें कि पूरी तरह से सड़ा हुआ होना चाहिए। तो इस तरह से जो है इनको आप फर्टिलाइजिंग भी करते रहें। और इस तरह से जो है वो खाद डालने का जो काम है आप इसे रिपीट कर सकते हैं फिर 15 से 20 दिन में। तो लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि आपने जितने भी पॉट्स पे जो ये प्लांट्स लगाए हैं उनको पास में रखें, जैसे कि मैंने यहाँ पर रखे हुए हैं। और हमेशा कोशिश करें कि केवल एक या दो प्लांट ना लगाएं, कम से कम तीन चार गमलों में तो लगाएं ही। तो रही बात वाटरिंग की, तो गर्मी के मौसम में जब गमले में प्लांट में फूल आने लगते हैं तो आप पानी हर रोज़ डालें, नहीं तो फूल सूख कर गिर जाते हैं। और सर्दियों में पानी की मात्रा कम कर दें, नहीं तो ओवर वाटरिंग से भी फूल गिर जाते हैं। baigan के पौधे में मिली बग्स और कई तरह के कीड़े बहुत आसानी से लग जाते हैं। तो ऐसे में आप ऐसा करें कि 20 से 25 दिन में एक बार कोई भी ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड्स अपने प्लांट के ऊपर ज़रूर स्प्रे करें और ख़ास करके फूलों के ऊपर। मैंने मिली बग्स और चींटियों के ऊपर एक वीडियो बनाया है, अगर आपने वो नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। उसमें जो मैंने मिली बग्स दिखाए हैं वो मेरे सारे इन्हीं प्लांट्स के ऊपर लगे हुए थे और जिनको मैंने पेस्टिसाइड्स डालकर नीम ऑयल का स्प्रे करके मैंने बहुत मुश्किल से जो है उनको दूर किया है। और उसके बाद जो आप ये देख रहे हैं अब ये मेरे प्लांट की कंडीशन है, अब इनमें बहुत अच्छी तरह से फ्रूटिंग हो रखी है। तो अब बात करते हैं कुछ यूज़फुल tips की। टिप नंबर वन, baigan का प्लांट लगाने के लिए हमेशा आप सही साइज़ का पॉट ही चूज़ करें। अगर आप छोटे पॉट में लगाते हैं तो उनमें बहुत कम फ्लावरिंग और फ्रूटिंग होगी। टिप नंबर टू, baigan के पौधे में नर और मादा दोनों तरह के फ्लावर्स आते हैं और नर फ्लावर का काम होता है सिर्फ फर्टिलाइजेशन करना, उसके बाद जो है वो सूख कर गिर जाते हैं। तो हमें ऐसा लगने लगता है कि हमारे baigan के फूल जो है वो सूख कर गिर रहे हैं, तो इसका कारण यही होता है। टिप नंबर थ्री, baigan का प्लांट जो होता है वो हैवी फीडर होता है और साथ में इसको पानी भी बहुत चाहिए होता है, खास करके गर्मियों में। तो आप पानी, खाद और फिर सनलाइट की ज़रूर ध्यान रखें, क्योंकि ये तीनों चीज़ें अगर इनको मिलती रहेंगी तो प्लांट हेल्दीली ग्रो करेंगे और आपको बहुत अच्छा फ्रूट देंगे। अगर आप इन तीनों चीज़ों का ध्यान नहीं रखेंगे तो कई बार ऐसा भी हो जाता है कि प्लांट स्ट्रेस में चला जाता है और ऐसे में जो है आपका जो फ्रूट है वो थोड़ा सा कड़वा टेस्ट करता है। टिप नंबर फोर, वैसे तो आप baigan के प्लांट को किसी भी तरह के कंटेनर में लगा सकते हैं, जैसे कि आपने यहाँ पर देखा है मैंने किसी को ग्रो बैग में लगाया, किसी को क्ले पॉट पे लगा रखा है, किसी को मैंने सीमेंट के गमले में लगा, लगा रखा है। तो जो भी चीज़ें मेरे पास अवेलेबल थी एक्चुअली मैंने उस समय इनको लगा दिया था। लेकिन आप कोशिश करें कि या आप क्ले पॉट यानी कि मिट्टी के गमले में ही लगाएं या फिर फैब्रिक पॉट जैसे कि जो ग्रो बैग्स आते हैं ना उनमें, क्योंकि उसमें एयर सर्कुलेशन बहुत अच्छा होता है जिससे रूट सिस्टम बहुत अच्छा डेवलप होता है। तो ये तो थे मेरे कुछ इंपॉर्टेंट tips दोस्तों जो मैंने इनको ग्रो करते हुए एक्सपीरियंस किया था और मुझे उम्मीद है कि आपको भी ये ज़रूर काम आएंगे। अगर इसके बाद भी आपकी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में लिखकर मुझे पूछ सकते हैं, मैं उन सब का ज़रूर रिप्लाई करूँगी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ और एक्सपीरियंस और कुछ नई जानकारी लेकर। तब तक के लिए बाय बाय।